अस्सलाम वालेकुम बच्चों, एक नए टॉपिक के साथ एक बार फिर मैं आपके सामने मौजूद हूँ और हमारा आज का टॉपिक है perimeter of a rectangle. बच्चों, आपको rectangle शेप का तो पता है और मैंने आपको ये भी कहा था कि आपने अपनी क्लासरूम की जो सारी चीज़ें हैं, जो क्लोज्ड फिगर हैं आपको लग रही है, जैसे क्लासरूम में मौजूद आपका चार्ट है, आपका टेबल है, आपका वाइट बोर्ड है, ब्लैक बोर्ड है, आपका ज्योमेट्री बॉक्स है, इवन आपकी जो कॉपीज़ हैं, बुक्स हैं, उनको भी आपने देखना है क्योंकि क्लोज्ड फिगर में इन चीज़ों में आपके पास rectangle शेप भी आ जाएगी। ठीक है, आज हम मालूम करने लगे हैं perimeter of a rectangle. तो मेरे पास या आपके पास इस वक्त maths की बुक मौजूद है, हम उसको लेते हैं और उसकी rectangle जो शेप है उसको चेक करते हैं कि उससे उसका जो है perimeter वो कैसे पता चल सकता है। ये है हमारे पास हमारी maths की बुक, ये लेंथ है इसकी, ये जो लंबी वाली साइड आप देख रहे हैं ये इसकी लेंथ है, लंबाई है, और ये कितनी है, सत्ताईस सेंटीमीटर। अब ये जो है आपने याद रखना है कि ये लंबाई जो है वो इक्वल है। अगर एक साइड की सत्ताईस सेंटीमीटर है तो ऑब्वियसली दूसरी साइड की भी सत्ताईस सेंटीमीटर है क्योंकि लेंथ जो है वो इक्वल है rectangle में। नेक्स्ट जो है फिर हमने देखना है कि इसकी विड्थ, विड्थ कहते हैं उसकी चौड़ाई को, ये उसकी चौड़ाई है बुक की, ये छोटी वाली जो साइड है, तो ये है जी इक्कीस सेंटीमीटर हमारे पास क्वेश्चन में मौजूद है, ये इक्कीस सेंटीमीटर है। इसका मतलब है जो दूसरी साइड है वो भी कितनी है, इक्कीस सेंटीमीटर। तो ये हमारे पास एक है, उसमें हम देखते हैं ये है जी इसका rectangle शेप है जिसमें हमने देखा है कि इसकी जो लेंथ है उसको हम अभी लिख लेते हैं जो कि हमारे पास आई है सत्ताईस सेंटीमीटर, और जो आ, उसकी विड्थ है, उसकी जो चौड़ाई है वो हमारे, इसकी लेंथ जो है वो है सत्ताईस सेंटीमीटर जी, सत्ताईस सेंटीमीटर, और जो इसकी विड्थ है वो है बच्चों इक्कीस सेंटीमीटर। ये है जी इसकी विड्थ, ये विड्थ है, और ये है जी लेंथ, लेंथ है इसकी। ठीक है, इस तरफ जो है ये लेंथ है और इस तरफ जो है बच्चों ये हमारी विड्थ है बुक की। तो हमने देखा अभी कि हमारी जो maths की बुक है उसकी जो लेंथ है ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर है और जो उसकी विड्थ है वो है ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। अब पता हमने क्या करना है, perimeter. अब हमें वैसे ही पता है क्योंकि square जब हमने किया था तो हमने देखा था कि हमने चारों जो साइड्स हैं उनको क्या करना है, प्लस करना है, ऐड करना है, तो हमारा rectangle का भी जो है perimeter वो निकल आएगा। तो इसका भी फार्मूला है और it is very simple, उसको देखते हैं। perimeter का पता कैसे चलेगा, हम लिखेंगे perimeter. क्वेश्चन में हमारे पास है कि हमने perimeter जो है वो फाइंड आउट करना है, तो हम perimeter को करेंगे सबसे पहले लिखेंगे length plus length plus width plus width. जी, इसका फार्मूला भी आप देख लें। perimeter of a rectangle जो है वो किसके बराबर है? जी बच्चों, perimeter of a rectangle is equal to sum of lengths of all sides. Ji, perimeter of a rectangle is equal to sum of lengths of all sides, ये फार्मूला है इसका। इसको हम इसी तरीके से इसी फार्मूले से सॉल्व करेंगे सम को। Perimeter is equal to length plus length plus width plus width. अब बच्चों लेंथ पता करेंगे, यहाँ पे हमारे पास कितनी आई थी length? Twenty seven, yes twenty seven centimetre plus दूसरी दो लेंथ जो है वो हमने लिखनी है, तो हम लिखेंगे twenty seven centimetre plus width कितनी है ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, फिर लिखेंगे विड्थ ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। जी बच्चों, अब क्या करना है, अब हमने इनको ऐड करना है। ऐड कैसे करेंगे? सबसे पहले जो टू लेंथ्स हैं उनको ऐड कर लेते हैं, जैसे ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी सेवन है, इसको ऐड करते हैं तो देखते हैं हमारे पास क्या आएगा। जी, seven and seven fourteen, fifty four. Ji, length जो है वो हमारे पास आ गई। लेंथ की जगह पे हम लिखेंगे फिफ्टी फोर सेंटीमीटर। क्यों? क्योंकि हमने जो दो लेंथ्स थी उनको ऐड किया तो हमारे पास फिफ्टी फोर आ गया। फिर हमने विड्थ जो है उनको ऐड करना है जो कि है ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, तो हम लिखेंगे twenty one, twenty one, one and one two, two and two four. तो हमारे पास विड्थ कितनी आ गई? Forty two centimetre. जी, अब हम फिफ्टी फोर और फोर्टी टू को भी प्लस कर लेंगे। Four and two six, five and four nine.
तो इसका मतलब है कि एक जो rectangle हमारे पास आई थी बुक की, वो आ गई है बच्चों ninety six centimetre. The perimeter of a rectangle shape की हमारी जो बुक है जो सम में थी वो हमारे पास आ गई है छियानवे सेंटीमीटर और इसकी जितनी लेंथ्स हैं उनको हमने प्लस किया और विड्थ जो है उनको प्लस किया तो हमारे पास आंसर निकला है। फार्मूला जो था वो हमने ये यूज़ किया है, perimeter of a rectangle is equal to sum of lengths of all sides. तो हमने जितनी जो सारी साइड्स की लेंथ थी उनको सम अप किया तो हमारे पास जो आंसर आ गया है वो है छियानवे सेंटीमीटर, जो कि rectangle और जो हमारे पास बुक है उसका आंसर आ गया है। अच्छा बच्चों, एक और फार्मूला मैं आपके साथ शेयर करती जाऊं जो कि rectangle का ही perimeter निकालने का है, उसको भी देख लेते हैं। Perimeter of a rectangle is equal to two into length plus width. जी, ये फार्मूला भी आपने याद रखना है। किसी भी rectangle जो है उसका अगर हमने perimeter निकालना है तो हम ये फार्मूला भी लगा सकते हैं, perimeter of a rectangle is equal to two into length plus width, यानी आपके पास जो लेंथ्स आ रही हैं उनको टू से मल्टीप्लाई कर दें या जो विड्थ आ रही हैं उनको टू से मल्टीप्लाई कर दें तो भी हमारे पास आंसर आ जाएगा। आंसर जो है वो सेम होगा। तो ये था हमारा आज का टॉपिक जो कि था perimeter of a rectangle, और उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। इससे रेलेवेंट जो भी क्वेश्चंस हैं या शेप्स हैं उनको आपने ज़रूर सॉल्व कर लेना है। अल्लाह हाफिज़।